Jigra का Trailer आ चुका है भाई लोग। पिछली बार एक टीजर आया था जो कि मैं कहूंगा अच्छा ही था, एंड उसके बाद आया है एक फुल फ्लेज Trailer जिसको देखने के बाद एक चीज तो पता चल रही है कि it is something different than a regular Bollywood masala film. तो आओ थोड़ा बात कर लेते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, जब जब आलिया ने लीड किया है किसी फिल्म में, वो फिल्म चली जरूर है एंड टॉपिक्स भी बहुत हटके थे, लाइक गंगूबाई, डार्लिंग्स हो गया, राजी या हाईवे। आप खुद भी कहोगे कि आलिया का काम दिन ब दिन अब अच्छा होते जा रहा है in a lead role. And अभी तो अगेन टॉपिक बहुत डिफरेंट है। भाई विदेश में फंसा है, उसको मौत की सजा सुनाई गई है, वो भी यार सबटाइटल में जब मैंने देखा डेथ बाय इलेक्ट्रोक्यूशन ऐसा ही कुछ था, मतलब चेयर पे बांध के धीरे धीरे इलेक्ट्रिक शॉक लगा लगा के मारना। भाई ये कैसी सजा हुई। वैसे उसका एक छोटा सा ग्लिम्स भी आप देख सकते हो उसके भाई को चेयर पे बांधने वाला, लेकिन I think वो बस आलिया I mean Satya का वहम होगा, उसकी बहन का। अब उसको वहां से निकालना है, बचाना है, एंड उसके लिए आलिया का प्रिपरेशन चल रहा है अलग ही लेवल पे। वो किसी से ट्रेनिंग लेते हुए दिख रही है। सो सीम्स लाइक हम आलिया का अच्छा खासा एक्शन इसमें देख पाएंगे। एंड इवन जिसने इसमें भाई का कैरेक्टर निभाया है Vedang Raina, उसका भी एक्टिंग लेवल Trailer से पता चल रहा है। And I got the intuitions के इस फिल्म के बाद वेदांग को भर भर के प्यार मिलने वाला है उसके एक्टिंग के लिए। I have notice के इस Trailer में इमोशंस के साथ खेला गया है, ज्यादा डायलॉग्स ना दिखाते हुए भाई बहन का इमोशन एंड उसके पर्सपेक्टिव के थ्रू स्टोरी समझाई जा रही है। मैं चाहता था कि Trailer में कुछ एक गूज बम्प्स वाले मोमेंट्स भी दिख जाते तो अच्छा होता। एक दो है बट थोड़े और वाव वाले मोमेंट्स होते हैं ना, वो और भी डाल देते तो और भी ज्यादा मजा आता। एंड अगर Trailer में नहीं है एंड फिल्म में दिखाने वाले हैं तो I am ready भाई। ऐसा हटके माल बार बार नहीं आता बॉलीवुड से। एंड मेरे को यकीन नहीं हो रहा है कि ये फिल्म धर्मा वालों ने बनाई है। उनकी पुराने फिल्मों से हटके, मतलब जहां वो लव वाले एंगल पे ज्यादा बनाते थे, अब अलग ही लेवल का कंटेंट ला रहे हैं। पहले किल जैसा धांसू कंटेंट दिया जो लोगों ने बहुत पसंद किया, और अब अगेन एक और नया और हटके कंटेंट सामने आ रहा है। और डायरेक्टर भी देखो ना यार, Vasan Bala, जिन्होंने मर्द को दर्द नहीं होता, मोनिका ओ my darling जैसे हटके फिल्म्स बनाई है, तो उनपे तो पूरा विश्वास है। बाकी कंटेंट स्टोरी वाइज वर्क कर जाए, इमोशंस एंड एक्शन का अच्छा खासा तालमेल मूवी में देखने को मिले, बस यही चाहते हैं हम लोग। बाकी क्यूरियस भी हूं कि मूवी में वो जेल ब्रेक वाला सीक्वेंस कैसा बनाया होगा। Trailer से तो ज्यादा पता नहीं चल रहा है कि how she is gonna break the jail, but it's looks interesting. बाकी मूवी आने वाली है बहुत जल्द, यानी कि 11 अक्टूबर को थिएटर्स में। आप बताओ आपने देखा है कि नहीं Trailer, एंड आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है मूवी से। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।